गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम ट्रिग्नोमेट्रिक चैप्टर से रिलेटेड एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन है, a tree breaks due to storm and the broken parts bends so that the top of the tree touches the ground making an angle 30 degree with it. The distance between foot of the tree to the point where the top touches the ground is 8 meter. Find the height of the tree. हमें क्वेश्चन में कह रखा है, आंधी आने से एक पेड़ टूट जाता है और टूटा हुआ भाग इस तरह मुड़ जाता है कि पेड़ का टॉप मोस्ट पार्ट जमीन को छूने लगता है और 30 डिग्री एंगल फॉर्म करता है। जो पेड़ का stem and the top most part जो कि जमीन से टच हो रहा है उसके बीच का डिस्टेंस 8 मीटर है। तो हमको पेड़ की हाइट फाइंड करनी है। तो हम फाइंड करते हैं बी डी, हम मान लेते हैं बी डी पेड़ की हाइट है जो कि टूटने के बाद दो भागों में डिवाइड हो जाती है, बी सी और सी डी। जो सी डी भाग है वो बेंड होकर पॉइंट ए पर टच होता है और 30 डिग्री फॉर्म करता है। जो 30 डिग्री एंगल है उसके सामने वाली हाइट परपेंडिकुलर हो जाएगी और एडजेसेंट साइड बेस हो जाएगी जो कि 8 मीटर दे रखा है। अगर हम एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड आउट कर लेते हैं तो हम ट्री की एग्जैक्ट हाइट फाइंड आउट कर सकते हैं। तो परपेंडिकुलर पर बेस का फॉर्मूला लगाकर हम, अ, परपेंडिकुलर फाइंड आउट क-, कर सकते हैं जो कि टेन थीटा का फॉर्मूला है। Tan theta is equal to perpendicular over base. Perpendicular है बी सी और बेस है ए बी जो कि 8 मीटर दे रखा है। अब हमको टेन थर्टी की वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो tan thirty is equal to B C is equal B C upon eight. जो 8, क्योंकि यहाँ पर 8 लिखा है क्योंकि 8 ए बी की वैल्यू है, ए बी बेस है, तो यहाँ पर बेस की जगह हम 8 लिख सकते हैं। और टेन थर्टी की वैल्यू हम वन अपॉन थ्री लिखेंगे क्योंकि ट्रिग्नोमेट्री टेबल से हम इसको याद कर सकते हैं। टेन थर्टी की वैल्यू होती है one upon root three. One upon root three is equal to B C, B C upon eight. अब इसका हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, 8 का वन में करेंगे तो 8 और root three, eight root three is equal to B C. अब हमने परपेंडिकुलर टू फाइंड कर ली है, परपेंडिकुलर है एट रूट थ्री। अब हम हाइपोटेनियस फाइंड करेंगे। अब हमें हाइपोटेनियस फाइंड करने के लिए बी अपॉन एच का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा जो कि कोस थीटा का फॉर्मूला है। Cos theta is equal to base upon hypotenuse. High base हमको दे रखा है 8 मीटर और हाइपोटेनियस है ए सी। क्योंकि हमको एंगल 30 डिग्री दे रखा है तो हम कोस 30 की वैल्यू निकालेंगे जो eight is equal to A C. अब कोस 30 की वैल्यू है root three upon two is equal to eight upon A C. अब इसका क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर ए सी की वैल्यू निकलेगी सिक्सटीन अपॉन रूट थ्री। अब हमको पेड़ की एग्जैक्ट हाइट फाइंड आउट करने के लिए B C plus C D को ज्वाइन करना पड़ेगा। ये है बी सी और ये है सी डी, दोनों को ज्वाइन करेंगे तो हम एग्जैक्ट हाइट निकाल सकते हैं। यहाँ पर हमको ए सी की हाइट मिल चुकी है, पर जैसा कि आपको पता है A C is equal to C D, तो यहाँ पर ए सी है सिक्सटीन अपॉन रूट थ्री, तो सी डी भी सिक्सटीन अपॉन रूट थ्री हो जाएगा। तो बी सी के बी सी हमारा निकला है एट अपॉन रूट थ्री Plus C D is equal to sixteen upon root three. अब हमको दोनों को ऐड करेंगे तो हम इसकी वैल्यू निकाल सकते हैं। दोनों का बेस सेम है तो कॉमन ले ली, कॉमन एक बार लिख दिया रूट थ्री। अब और ऊपर साइड आएगा एट प्लस सिक्सटीन, दोनों को ऐड करेंगे तो twenty four upon root three. अब इसको रेशनलाइज करने के लिए ऊपर नीचे दोनों साइड रूट थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर हो जाएगा ट्वेंटी फोर रूट थ्री और नीचे थ्री। अब इसको थ्री को ट्वेंटी फोर को एट टाइम्स डिवाइड कर सकते हैं तो आंसर आएगा eight upon root three. Thank you.